Hi everyone, welcome back to my YouTube channel StudY BanD. So guys, we were doing partnership and last lecture में हमने profit and loss appropriation account के बारे में सीखा था, काफ़ी डिटेल में पढ़ा था। मैंने आपको अच्छे से बताया था कि कौन सी चीज़ profit and loss appropriation account की डेबिट साइड पे जाती है या क्रेडिट साइड पे जाती है। Even I told you the reason कि क्यों जा रहे हैं वो उनकी रिस्पेक्टिव साइड्स पे। तो आई होप वो सब अब आपको अच्छे से क्लियर है। एंड अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकता है। तो उसी को कंटिन्यू करते हुए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और आज हम पढ़ेंगे कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कितने टाइप्स के होते हैं, क्या मेथड्स फॉलो करते हैं while preparing them. Then we will understand the important concept that is interest on capital when it is treated as charge against profits और appropriation of profits. तो आज का लेक्चर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो ध्यान से देखिएगा from starting to end. Now before starting हम पहले एक बेस बिल्डिंग बना लेते हैं कि एक आपका प्रॉपर बेस बन जाए, ताकि आगे मैं आपको समझा पाऊँ, जो भी मैंने थ्योरी में लिखा है वो आपको इजी वे में समझ आ जाए। ओके, अब आपको याद हो अगर हमने, मैंने आपको पहले ही बताया जो भी हम पढ़ते आ रहे थे that was from the point of view of sole proprietor. एक साइड में रखूँगी सोल प्रोप्राइटर का case and on another side partnership जो हम करंटली पढ़ रहे हैं। ओके, सोल प्रोप्राइटर में यू नो एक सिंगल ओनर होगा, एक ही पर्सन होगा, but in case of partnership there are more than one, और वी कैन से दो या दो से ज़्यादा, टू और मोर, मीन्स इसमें सिंगल पर्सन का रोल नहीं है, इसमें पार्टनर्स मिलके काम करते हैं। यहाँ तक क्लियर है। देन सोल प्रोप्राइटर में जब हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई थी, यू नो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में तीन चीज़ें बनती थी। सबसे पहले बनता था trading account, then we prepare profit and loss account, उसके बाद बनता था बैलेंस शीट। ध्यान से सुनिएगा, आपको साथ ही साथ पुराना भी रिवाइज होता जाएगा। तो सबसे पहले क्या बनता था ऊपर, trading account. Now you know trading account में either we get gross profit अगर वो डेबिट साइड पे आएगा, अगर हमारा क्रेडिट साइड पे आया then it will be gross loss. और ट्रेडिंग अकाउंट के बाद हम बनाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम ये जो ट्रेडिंग अकाउंट का बैलेंस निकला होता है, अगर ग्रॉस प्रॉफिट निकलेगा then it will go on the credit side of P and L account, opposite side पे ट्रांसफर हो जाते हैं। अगर यहाँ पे होगा तो gross loss. Then profit and loss account में जब हमारी ट्रांजैक्शंस कंप्लीट हो जाती हैं, आफ्टर दैट हमारा यहाँ पे क्या निकलता है बैलेंसिंग फिगर, इधर नेट प्रॉफिट और नेट लॉस। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद हम क्या बनाते थे, बैलेंस शीट।
Right right? अब बैलेंस शीट में हम क्या करते थे, जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस आता था, चाहे हमें प्रॉफिट हो रहा हो या लॉस हो रहा हो, अब इसको ट्रेडिंग अकाउंट की तरह नहीं हमने करना है कि ऑपोजिट साइड में जाएगा, ये यहाँ पे ये यहाँ पे, no, that will be incorrect. Okay, इसमें चाहे नेट प्रॉफिट आए या नेट लॉस आए, उसको हमने बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड पे ट्रांसफ़र कर देना है। और कहाँ पे करना है, under capital. That means capital तो आपको पता है कि वो अमाउंट है जो ओनर बिजनेस में इन्वेस्ट करता है। अब नेट प्रॉफिट होगा अगर तो हमारा कैपिटल इंक्रीज करेगा प्रॉफिट से, देयरफॉर ये नेट प्रॉफिट आया अगर यहाँ पे हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, then it will be added to the capital on the liability side, और अगर नेट लॉस हुआ then it will be subtracted. ये हमने पढ़ा था फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में in case of sole proprietor. यहाँ तक क्लियर है? चलिए अब PARTNERSHIP का देखते हैं। PARTNERSHIP में हमने क्या पढ़ा अभी तक कि PARTNERSHIP में भी ये सेम चीज़ें बनती हैं, ट्रेडिंग, पी एंड एल और बैलेंस शीट, ये तो बनती हैं। यहाँ पे ट्रेडिंग तो बनेगा, प्रॉफिट एंड लॉस भी बनेगा, और मैंने आपको कल समझाया profit and loss appropriation account भी बनाते हैं हम after P and L account in case of PARTNERSHIP. तो ये एक न्यू चीज़ ऐड हुई किसके केस में, in the case of PARTNERSHIP. और उसके बाद आप सोचेंगे कि डायरेक्टली बैलेंस शीट बन जाएगी। इन दी एंड तो हमें बैलेंस शीट ही चाहिए ताकि हम फाइनेंशियल पोजीशन का पता कर पाए अपने बिजनेस की। बट अब बैलेंस शीट जैसे यहाँ पे बात कर लें, सोल प्रोप्राइटर की बैलेंस शीट में हमने कैपिटल जो लिखा था that was of a single person, क्योंकि इसमें सोल प्रोप्राइटर था तो अकेले पर्सन के कैपिटल की बात की थी। बट अब यहाँ पे PARTNERSHIP के केस में हमारे पास काफ़ी सारे पर्सनस हैं, एक सिंगल इंडिविजुअल नहीं होगा। तो अगर हम यहाँ पे हम इसकी बैलेंस शीट बनाएंगे, यहाँ पे हम कैपिटल लिख देंगे, ओके, कैपिटल लिखेंगे। अब मे बी वहाँ पे सिर्फ टू पार्टनर्स हैं, ओके, PARTNERSHIP में दो पार्टनर्स हैं ए एंड टी। तो यहाँ पे ए का कैपिटल भी चाहिए हमें, टी का भी चाहिए। अब हमें क्लियर नहीं है ना कि किसका कितना कैपिटल है। स्टार्टिंग में तो हमें पता होगा कि ए ने इतना इन्वेस्ट करा एंड टी ने, but during the whole year जो पूरा साल उन्होंने बिजनेस में काम किया, they must have earn something और they must have lost something. उन्होंने कुछ लूज भी करा, कुछ अर्न भी करा, तो मीन्स कुछ कैपिटल में एडिशन भी हुई है, सब्ट्रैक्शन भी हुई है। अब कितना कुछ करेंगे, यहाँ पहले हम ओपनिंग कैपिटल लिखेंगे, देन प्लस करेंगे, कुछ माइनस करेंगे, तो काफ़ी ऐसे लेंदी हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा मिक्सअप हो जाएगा। तो उसी को इजी वे में करने के लिए एक हम सेपरेट अलग से हर एक पार्टनर्स का क्या बना लेते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। हर एक पार्टनर का हम क्या बना लेते हैं, कैपिटल अकाउंट। देयरफॉर अब आपको क्या याद रखना है कि PARTNERSHIP के केस में जो उनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनती हैं, सबसे पहले क्या बनता है, trading account, then profit and loss account, उसके बाद उसको एक्सटेंड करके बनाते हैं profit and loss appropriation account. After that हमारा क्या बनेगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ये होगा। Then we will prepare balance sheet.
और हमारा आज का मेन टॉपिक भी किस पे रहेगा, ऑन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट की इसको किस तरह से ट्रीट किया जाता है, इसका क्या ट्रीटमेंट है। ओके, सो मेन आपको यहाँ पे क्या न्यू चीज़ पढ़नी है, बाकी सब सेम है। PARTNERSHIP में हमने अभी तक देखा कि एक तो डिफरेंट आया है यहाँ पे profit and loss appropriation account which we have covered in the last lecture. Now today हम किसके बारे में पढ़ेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। नाउ अब मैं एक बार सारी स्क्रीन क्लियर करती हूँ। अब हमारा मेजर फोकस रहने वाला है only on partners capital account. ठीक है, this is partners capital account. Clear? Till now you know कि कैपिटल का क्या बैलेंस होता है हमारा। Capital will always have credit balance. ये मैंने आपको कई बार, काफ़ी बार बताया है कि हमने हमेशा, अगर आपको एग्जाम में आएगा कि इस पर्टिकुलर अकाउंट का क्या बैलेंस है, हमेशा हमने उसकी इंक्रीजिंग साइड पे जाना है और वी कैन से उसकी पॉजिटिव साइड पे। तो when ever your capital increases, और जब आपका कैपिटल पॉजिटिव होता है तो हम करते हैं क्रेडिट, देयरफॉर उसका आंसर क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस। अब, अब कई बच्चे एग्जाम में क्या गलती करके आ जाते हैं, वहाँ पे क्वेश्चन इस तरह से आएगा, अगर capital account has dash balance, ठीक है, ऑप्शंस दे देंगे वहाँ पे। ऑप्शन ए होगा आपका क्रेडिट बैलेंस, देन डेबिट, ये भी होगा ईदर डेबिट और क्रेडिट, डेबिट भी हो सकता है क्रेडिट भी हो सकता है। अब कई बच्चे क्या करेंगे, सी ऑप्शन टिक करके आ जाएंगे, दैट विल बी इनकरेक्ट। वो क्यों सोचेंगे, क्योंकि जब हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं उसके केस में क्या होता है, इधर वी गेट डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस, बट स्पेसिफिकली अगर लिखा होगा, सिंपल यहाँ पे लिखा होगा कैपिटल अकाउंट, सिंपल कैपिटल की बात की है, then we have to go on its positive side, और हमें पता है हमेशा उसका आंसर क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस। बट यहाँ पे अगर एडिशन कर दें, साथ में लिख देंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हैज, पार्टनर्स की स्पेशली बात कर दी ना, तब हम बोलेंगे ईदर डेबिट और क्रेडिट। आई होप अब यहाँ तक आपको क्लियर है। चलिए वापस मेन टॉपिक पे आ जाते हैं। हमने लेजर अकाउंट सीखे थे। लेजर अकाउंट क्या होते थे, सिंपल वो एक टी शेप फॉर्मेट होते थे जहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड होती थी डेबिट साइड और राइट हैंड साइड होती थी क्रेडिट साइड। तो कई सारे डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट्स बन जाते थे। सिमिलरली कैपिटल अकाउंट भी होगा। अब कैपिटल अकाउंट है, अब क्या किया है, बस इसी को फर्दर एक्सटेंड कर दिया है। अगर हम इंडिविजुअली हर एक पार्टनर के कैपिटल अकाउंट बनाने बैठेंगे, सपोज उसके तीन पार्टनर्स हैं, तो पहले हम ए का अलग से बनाएंगे, देन बी का अलग से बनाएंगे, सी का अलग से बनाएंगे, तो it will be very time consuming. Hence in order to save the time हम क्या करते हैं, एक ही कैपिटल अकाउंट में कॉलम्स को बढ़ा देते हैं। यहाँ पे लिख देंगे A B C, then A B C, बीच में आ जाएगा यहाँ पे पर्टिकुलर्स कि यहाँ पे हम डिटेल्स मेंशन कर दें कि किसके रिलेटेड डेबिट हो रहा है, देन किसके रिलेटेड क्रेडिट हो रहा है। तो इस तरह से कुछ फॉर्मेट होगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का। ये तो एक रफ मैंने आपको थोड़ा ओवरव्यू दिया है, आगे हम फेयरली अच्छे से समझेंगे।
नो प्लीज़ अभी मैंने जितना पढ़ाया है इसको आप अच्छे से समझ लें, क्योंकि आगे मैंने जितने भी थ्योरी पॉइंट्स लिखे हैं वो यही सब है जो मैं आपको अभी कॉन्सेप्ट दे रही हूँ ना। एक बार आपने इसको अच्छे से समझ लिया, वो थ्योरी आपको ऑटोमेटिकली एक तरह से रिवीजन के फॉर्म में दोबारा दिखेगी आगे। बाकी अगर ये जितना भी आपको मैं स्क्रीन पे समझा रही हूँ इसको समझिए, यही है हमारा आज का मेन जो हमने लेक्चर में पढ़ना है। क्लियर? तो ये है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट, कुछ इस तरह से बनेंगे कि एक ही साथ हम आपस में क्लब कर लेते हैं। अब क्या होता है, आपको पता है लेजर अकाउंट्स में मैंने आपको सिखाया था बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट, आपको डेबिट साइड का भी टोटल करना होता है, क्रेडिट साइड का भी टोटल करना होता है। नाउ मैं अपनी तरफ से ले रही हूँ that we have only two partners, that is partner A and partner T. Okay, यहाँ पे सिर्फ दो पार्टनर्स हैं और आपको पता है कि कैपिटल का क्या बैलेंस होता है हमेशा, क्रेडिट बैलेंस, ये भी मैंने आपको क्लियर किया है। तो क्रेडिट बैलेंस होता है, दैट मीन्स आपका कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस कहाँ पे आएगा, यहाँ क्रेडिट साइड पे, जो भी अमाउंट आएगा रिस्पेक्टिव आ जाएगा। अब हमारे कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होता है, इसीलिए वो क्रेडिट साइड पे आया उसका ओपनिंग बैलेंस। क्लियर? अब जो चीज़ें कैपिटल को बढ़ाएँगी that will come on the credit side, और जिससे कैपिटल हमारी डिक्रीज होगी वो आएगी डेबिट साइड पे। This I am talking about the partners capital account. Okay, हमारा कैपिटल किस किस चीज़ों से बढ़ सकता है? बाय interest on capital. अगर हमें कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा तो वो भी कहाँ पे आएगा, क्रेडिट साइड पे। देन हमारी कैपिटल किससे डिक्रीज हो सकती है, अगर हम ड्राइंग्स करेंगे। ड्राइंग्स क्या होता है, whatever we withdraw for our personal use, तो उससे भी होगा। देन अगर हमारी ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट चार्ज करा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, ड्राइंग्स तो हमने करी करी, साथ ही साथ उसमें इंटरेस्ट भी लगा, तो उससे भी हमारा कैपिटल कम होगा। तो कैपिटल कम होता है तो डेबिट होता है, इसीलिए जो भी ट्रांजैक्शंस हमारे कैपिटल को कम करेंगे that will come on the debit side, and whatever will increase our capital that will come on the credit side of partners capital account. Now one more important thing I want to clear, कई बार क्या कंफ्यूजन होता है और यह है profit and loss appropriation account. ये मैंने आपको बताया कि इसका नेचर कैसा होता है, नॉमिनल, और नॉमिनल रूल कहता है कि आपके जितने भी एक्सपेंसेस या लॉसेज हैं यू हैव टू डेबिट, और सारी इनकम्स या गेन्स को आप क्या कर दें, क्रेडिट कर दें। तो profit and loss appropriation account क्योंकि ये नॉमिनल नेचर का है तो डेबिट साइड पे क्या आएँगे, बिजनेस के खर्चे आएँगे, और क्रेडिट साइड पे बिजनेस की इनकम्स आएँगी। कल हमने ये पढ़ा था। और बिजनेस के लिए खर्चा क्या है, अगर वो पार्टनर्स को सैलरी देगा, पार्टनर्स को कुछ कमीशन देगा, पार्टनर्स को बोनस देगा, या पार्टनर्स को कोई इंटरेस्ट देगा उनके कैपिटल पे, तो ये सब आते थे डेबिट साइड पे। और क्रेडिट साइड पे क्या आता है, अगर बिजनेस की कोई इनकम है, क्या इनकम होगी अगर वो उनसे उनकी ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट चार्ज करेगा। तो एक चीज़ तो आप माइंड में अच्छे से बिठा लें कि whatever we are performing in the accounts, कुछ भी हम प्रैक्टिकल ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कुछ भी सोच रहे हैं हम अकाउंट्स में, that will be from the point of view of business. हमेशा हमने खुद को बिजनेस ही मानना है। क्लियर?
तो यहाँ पे हम खुद को बिजनेस मान रहे हैं, दैट इज़ वाई यहाँ पे डेबिट साइड पे हमारे खर्चे आ रहे हैं और क्रेडिट साइड पे हमारी इनकम्स आ रही हैं। अब यहाँ पे गलती क्या होती है, बच्चों को या तो डाउट्स होते हैं कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्यों हमारे interest on drawings debit side आ रही हैं, क्रेडिट क्यों नहीं आई, क्योंकि वो तो बिजनेस की इनकम है, it should go on the credit side. But no, हम जो अकाउंट बना रहे हैं उसकी हमने नेचर भी देखनी है। तो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट है एंड you know business में हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे, कैपिटल अगर इंक्रीज़ करती है तो क्रेडिट होगा, अगर डिक्रीज़ करेगी तो डेबिट होगा। अब मैंने आपको बता दिया कि इंक्रीज़ कब कब करेगी, interest on capital मिल गया या हमारे पार्टनर्स को सैलरी मिलेगी, तो whatever the partner is receiving, जिससे पार्टनर्स को कुछ मिल रहा है मीन्स उनका कैपिटल बढ़ रहा है। And whenever capital is increasing business के लिए लाइबिलिटी है, जब जब बढ़ेगी तो क्रेडिट होगा और जो जो कैपिटल को कम करेगा that will come on the debit side. तो ये लॉजिक है कि क्यों पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ये चीज़ें ऑपोजिट हो जाती हैं, पी एंड एल में यहाँ डेबिट होती हैं और पार्टनर्स कैपिटल में क्रेडिट हो जाती हैं। और अभी मैंने बात की थी कि सिंपल लिखा होगा कि कैपिटल अकाउंट का क्या बैलेंस है, then we have to answer credit, ठीक है। बट पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में I told कि ईदर डेबिट और ईदर क्रेडिट। क्लियर, यहाँ तक समझ आया। अब डेबिट बैलेंस क्या होता है, you know, जब आपकी debit side greater than credit side होगी, कि यहाँ पे ये डेबिट साइड है ना, यहाँ का बैलेंस अगर आपका आ रहा है टेन और क्रेडिट का टोटल आ रहा है एट, then you know यहाँ पे डिफरेंस आएगा टू रुपीज़ का, तो that will be the debit balance. और मे बी हमारी क्रेडिट साइड बड़ी हो और डेबिट साइड छोटी हो, एंड you know जब हमारी क्रेडिट साइड बड़ी होती है और डेबिट साइड छोटी होती है, जहाँ पे डिफरेंस आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, that will be credit balance. Suppose यहाँ पे टोटल आया टेन और हमारी डेबिट साइड का टोटल आया एट, ये भी मैं इंडिविजुअली एक ही कैपिटल अकाउंट की बात कर रही हूँ, हो सकता है टी का टोटल कुछ अलग है, I am talking about only A. Okay, तो यहाँ पे एट आया, that means to यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है, तो यहाँ पे क्या हुआ, credit side greater than debit side, तो हमारा टू क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस। तो वो डिपेंड करेगा कि हमारी ड्राइंग ज़्यादा है, ये ज़्यादा है, क्या अमाउंट ज़्यादा है, जिस वजह से डिफरेंस आएगा और बैलेंस डिफरेंट हो सकता है, that is debit और क्रेडिट। और इन्हीं सब चीज़ों को हम बोलते भी क्या है, बैलेंसिंग ऑफ एन अकाउंट। ये चीज़ मैंने आपको क्लियरली अच्छे से लेजर अकाउंट्स में भी समझाई थी। आप वहाँ पे जो मैंने आपको लेजर अकाउंट का टॉपिक पढ़ाया था वहाँ जाके आप दोबारा देखिए, आपको वो अच्छे से क्लियर होगा। ओके, तो I think अभी तक जितना पढ़ा अब आपको अच्छे से क्लियर है। अब आगे की थ्योरी आपको काफ़ी ईजी लगने लगेगी। तो आ जाते हैं अपनी थ्योरी पे। सबसे पहले है meaning of partners capital account. Partners capital account क्या होता है? ऐसे तो जनरल हमें पता है कि कैपिटल अकाउंट या कैपिटल क्या है, वो अमाउंट जो हमने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करा है बाय दी प्रोप्राइटर, ठीक है। दी अकाउंट कंटेन्स, अब पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट क्या है, it contains all the transactions occurring between the partners and partnership firm. Obviously जब हमने सोल प्रोप्राइटर की बात की थी वहाँ पे सिंगल प्रोप्राइटर था और बिजनेस के बीच में ट्रांजेक्शन्स हो रही थी।
ठीक है। बट हेयर यहाँ पे पार्टनर्स हैं तो प्रोप्राइटर की जगह क्या हो जाएंगे, बिटवीन पार्टनर्स एंड बिटवीन, और जो उनके बिजनेस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, partnership फर्म। तो वो यहाँ पे भी मैंने यही लिखा है, all the transactions occurring between the partners and partnership firm. Partners capital account में सारी वो ट्रांजैक्शंस आ जाती हैं जो partnership फर्म और पार्टनर्स के बीच में हो रही होती हैं। क्या क्या हो सकती हैं, like initial contribution of capital, partners ने कुछ कंट्रीब्यूट करा बिजनेस में, ये भी एक उनके बीच में ट्रांजैक्शन हुई। Then interest of capital paid, जो बिजनेस ने पार्टनर्स के कैपिटल पे इंटरेस्ट पे करा। देन ड्रॉइंग्स होंगी, सैलरीज होंगी, commission, then share of profit और कई सारी एडजस्टमेंट्स। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस आएंगे जो पार्टनर्स और बिजनेस फर्म के बीच में हो रही हैं, और we can say partnership firm के बीच में। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, then it is required in order to maintain proper accountability and transparency between the partners and firm. हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्यों बना रहे हैं? ताकि प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, क्योंकि बैलेंस शीट में हम इंडिविजुअली कहाँ कहाँ अलग से हर एक का अकाउंट बनाएंगे, बैलेंस शीट में काफ़ी मिक्सअप हो जाएगा और ट्रांसपेरेंसी रहेगी, फ्यूचर में कोई भी डिस्प्यूट अराइज नहीं होगा। इससे हर चीज़ क्लियर रहेगी कि कितने पार्टनर को हमने कितनी चीज़ किस अमाउंट से डिस्ट्रीब्यूट करी है। ओके, देन मैंने आपको ये भी बता दिया कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में है डेबिट एंड क्रेडिट बैलेंसेस, कोई भी बैलेंस हो सकता है, but only in case of capital account. Simple लिखा होगा capital account, then we have to answer only credit balance. इसमें हमने पॉजिटिव साइड्स को देखना होता है। Now types of capital account, इससे पहले भी मैं आपको थोड़ा बता देती हूँ कि इसमें हम पढ़ने क्या वाले हैं, then we will proceed further. Now अब हमें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का तो पता लग गया कि इसकी क्या नेचर है, कैसे बनता है, क्या चीज़ें इसे इंक्रीज़ करेंगे और क्या चीज़ें इसे डिक्रीज़ करेंगी। नाउ अब वो डिपेंड करता है partnership फर्म पे, उस पे काम करने वाले लोगों पे कि वो किस तरह से अपने कैपिटल अकाउंट को मेंटेन करना चाहते हैं, या वो चाहेंगे कि जो उन्होंने स्टार्टिंग में अपना कैपिटल इन्वेस्ट करा था, दैट मीन्स जो ओपनिंग कैपिटल था वो चाहेंगे कि वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही रहे किसके, क्लोजिंग कैपिटल के। मतलब अगर साल में उन्होंने दस रुपये लगाए थे, this is very small amount, I am just taking for the sake of an example, okay, तो अमाउंट को कंसिडर नहीं करें, जस्ट एग्जाम्पल को समझें। अब अगर बिजनेस चाहेगा कि ओपनिंग बैलेंस अगर टेन था तो क्लोजिंग भी इसके अराउंड ही आए टेन ट्वेल्व, या कई बार सेम ही आएगा, कई बार थोड़ा सा स्लाइट डिफरेंस होगा। तो ये होगा कि वो अपने कैपिटल को क्या चाहते हैं कि वो फिक्स्ड रहे। तो एक नेचर या फिर एक मेथड क्या निकल आता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने का, fixed capital method. Okay, this is one method, fixed capital method. Then second is fluctuating capital method. तो अब आपको एग्जाम में क्वेश्चन आए एमसीक्यू के फॉर्म में कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जो होते हैं वो किन दो मेथड्स के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं, then you have to answer, जहाँ पे ऑप्शंस होंगे you have to take fixed capital method and fluctuating capital method. Now fluctuating capital method as the name itself is suggesting, जो फ्लक्चुएट होता रहेगा, चेंजेस आती रहेंगी इसमें। सो ये चॉइस पे डिपेंड करेगा whether you have to maintain fixed capital और फ्लक्चुएटिंग। नाउ फिक्स्ड कैपिटल के अंडर, ये जो फिक्स्ड कैपिटल मेथड है इसके अंडर भी हम क्या करते हैं, दो कैपिटल अकाउंट्स बनाते हैं। एक का नाम क्या होगा, यही पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और एक हमारा बनेगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। तो यहाँ से भी एक एमसीक्यू निकल सकता है कि अंडर फिक्स्ड कैपिटल मेथड कौन से दो कैपिटल अकाउंट बनते हैं। तो एक होगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, एक होगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। नाउ अब इसे भी समझते हैं। अब जैसे कि अब आपको पता लग गया फिक्स्ड कैपिटल मेथड में क्या है, हम चाहते हैं कि हमारी कैपिटल फिक्स्ड रहे, तो, तो अब फिक्स्ड रखना है मीन्स उस वाले अकाउंट में हमने कोई भी चेंजेस नहीं लानी है। तो जिस अकाउंट में हमने चेंजेस नहीं लानी वो हम यहाँ पे रख देंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। बट ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि पूरे साल में कोई ऐसी ट्रांजैक्शन हो ही ना जिसकी वजह से हमारी कैपिटल इफेक्ट ना हो। किसी ना किसी रीज़न से हमारी कैपिटल चेंज होगी ही होगी। बट अगर बिजनेस ने सोच लिया है कि वो अपने कैपिटल को चेंज नहीं करना चाहते तो क्या होगा, एक अपना अलग से फिक्स्ड कैपिटल मेथड के अंडर एक पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएँगे जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कौन सी ट्रांजेक्शन्स आएंगी, एक तो आएगी हमारी ओपनिंग कैपिटल की, या फिर सिंपल हमने कैपिटल में कुछ ऐड या लेस किया। ऐड या लेस ये नहीं है कि जो ड्राइंग्स हुई या इंटरेस्ट वगैरह आया, सिंपल अगर हमने कैपिटल में कोई एडिशन करी या फिर हमने कुछ कैपिटल विदड्रॉ कर लिया, मतलब हमने कैपिटल की अमाउंट रिड्यूस कर दी। ये विदड्रॉ वो नहीं है कि ड्राइंग्स कर दी, सिंपल है कि हमने इतने कैपिटल अब रखनी ही नहीं है। तो आपको क्या याद रखना है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सिर्फ वो ट्रांजैक्शंस आएंगी जो कैपिटल में एडिशंस लाएंगी या कैपिटल में से कुछ विदड्रॉ करेंगे। क्लियर? इसमें ज़्यादा ट्रांजैक्शंस नहीं आती हैं। बट पार्टनर्स करंट अकाउंट में क्या होता है, इसमें सारी जितनी भी चेंजेस आ रही होती हैं ड्यूरिंग द ईयर वो यहाँ पे एंटर हो जाती हैं। लाइक interest on capital हो गया, आपको पता है ड्राइंग्स होती हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स होती हैं, पार्टनर्स की सैलरी, पार्टनर्स की कमीशन, सारी चेंजेस हम यहाँ पे नोट डाउन करते हैं। नाउ वन मोर ट्रिक जो आप याद रख सकते हैं कि पार्टनर्स करंट अकाउंट है ना, अब करंट अकाउंट से आपके माइंड में आ रहा होगा करंट एसेट या करंट लाइबिलिटी की बात कर लीजिए, क्या होती हैं जो विद इन वन ईयर इनकी आपस में रियलाइजेशन हो जाती है, एक साल के अंदर अंदर ही इनमें कोई ना कोई चेंज आती है, मींस चेंजेस होती रहती हैं, वैसे ही नाम दे दिया है यहाँ पे पार्टनर्स करंट अकाउंट।
ओके, तो ये कोई स्पेसिफिक ऐसा ही लॉजिक नहीं है, just an easy way to remember. Okay, तो क्लियर है, फिक्स्ड कैपिटल मेथड के अंदर हम दो कैपिटल अकाउंट्स बनाते हैं, एक होता है हमारा partners capital account and second is partners current account. और पार्टनर्स करंट अकाउंट में क्या आ जाती हैं, ऑल ट्रांजैक्शंस, सारी ट्रांजैक्शंस आ जाती हैं, किसको छोड़ के, यही सब एडिशन और विड्रॉल को छोड़ के, बाकी सब इंटरेस्ट हो गया, ड्राइंग्स हो गया, ये सब आ जाएंगी हमारी पार्टनर्स करंट अकाउंट में। ये बात की हमने किसकी, फिक्स्ड कैपिटल मेथड को अगर हम अडॉप्ट करते हैं। But in case of fluctuating capital method, fluctuating नाम से पता लग रहा है कि फ्लक्चुएट होता रहेगा, तो इसमें हम नहीं सोचेंगे कि हमने कुछ फिक्स्ड रखना है, तो उसके लिए क्या होगा, फिक्स्ड नहीं रखना है तो हमें सेपरेट अकाउंट बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। लाइक इन दिस केस हमने दोनों बनाए, यहाँ पे एक ही अकाउंट बनेगा और उसका नाम उन्होंने क्या रख दिया है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। यहाँ पे सिंपल, अब ये नहीं आप देखना कि यहाँ भी पार्टनर्स कैपिटल, पार्टनर्स कैपिटल, यहाँ पे चेंजेस हो नहीं रही थी, बट यहाँ पे तो हम चेंजेस कर रहे हैं, बट कोई ना कोई नाम तो देना है ना। उन्होंने कहा यहाँ पर सिंपल रख दो कि कैपिटल अकाउंट बनेगा, बट वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन आपको फिक्स्ड कैपिटल की बात कर रहा है या फ्लक्चुएटिंग की। ओके, तो यहाँ पे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्या होगा, जो यहाँ पे अलग-अलग अकाउंट बने होंगे, यहाँ पे इकट्ठे, यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस की भी बात आ जाएगी, यहाँ पे एडिशंस की भी बात आ जाएगी, यहाँ इंटरेस्ट की भी बात आ जाएगी। वही सिंपल जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कैपिटल अकाउंट बनाया था, ये नॉर्मल वैसा रहेगा, बट फिक्स्ड कैपिटल में हम दो बनाते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और partners current account. One more thing to remember, जब हम फिक्स्ड कैपिटल मेथड को अडॉप्ट करेंगे, अब आपको पता है इसमें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हमारी कैपिटल क्या रहने वाली है, फिक्स्ड रहने वाली है। इसको एग्जांपल से बताती हूँ मैं आपको। ये मैं सिर्फ और सिर्फ फिक्स्ड की बात कर रही हूँ अभी, जो फिक्स्ड में हम क्या बनाते हैं, partners capital account. Suppose two partners हैं ए टी, यहाँ पे भी A and T. Okay, now let's say हमारी ओपनिंग कैपिटल थी रुपीज़ टेन थी ए की, रुपीज़ ट्वेंटी थी टी की। क्लियर? तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में as per fixed capital method क्या आएगा, सिर्फ और सिर्फ हमने कुछ एडिशन करी होगी, मींस एडिशनल कैपिटल आया होगा, या तो वो आएगा या हमने कुछ निकाला, विड्रॉ करा तो वो आएगा टू कैश अकाउंट। और यहाँ पे एडिशन की जगह होगा बाय कैश अकाउंट। ठीक है, जब कैपिटल अकाउंट में कुछ एडिशन करते हैं तो क्रेडिट साइड पे आता है बाय कैश अकाउंट, और अगर कुछ विड्रॉ कर रहे हैं तो टू कैश अकाउंट। ये भी मैं आपको एक बार बताती हूँ कि ये आया कैसे यहाँ पे। देखिए, सबसे पहले हम विड्रॉ की बात करते हैं, मीन्स हम कैपिटल को कम कर रहे हैं। And you know whenever your capital decreases, हम क्या करते हैं, कैपिटल को डेबिट करते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, कैपिटल अकाउंट डेबिट। और विड्रॉ क्या कर रहे हैं हम, कैपिटल तो कम कर रहे हैं बट कर क्या रहे हैं, कैश को निकाल रहे हैं, तो कैश इज योर एसेट। जब आपका एसेट डिक्रीज होता है तो हम क्रेडिट करते हैं। तो एंट्री ये बनी होगी उस टाइम पे, capital account debit to कैश अकाउंट। तो अब आपको पता है ये थी जर्नल एंट्री। जर्नल से अब आपको लेजर बनाना तो मैंने सिखाया था। क्या होता है, जो भी हम अकाउंट बनाएंगे उसके ऑपोजिट नाम को लिखेंगे बट उसकी साइड पे। देखिए हम यहाँ पे कैपिटल अकाउंट बना रहे हैं तो कैपिटल को हमने क्या करा, डेबिट करा, डेबिट साइड पे ही आएगी, डेबिट साइड पे आएगा कैपिटल के रिलेटेड जो भी अमाउंट होगा, बट नाम ऑपोजिट का आएगा कैश का। Hence cash is written on this side. वही अगर हम बात करें कैपिटल में एडिशन की, मीन्स हमने कैपिटल में कुछ कंट्रीब्यूट करा, कैपिटल हमारा इंक्रीज हुआ, और कैपिटल जब इंक्रीज होता है देन वी डू क्रेडिट। तो हमें पता है यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू कैपिटल अकाउंट, और कैपिटल में हम क्या डाल रहे हैं, कैश डाल रहे हैं, और तो कैश हमारा एसेट है, बढ़ेगा तो cash account debit to capital account. अब यही जर्नल एंट्री जब हम पोस्ट कर रहे हैं अकाउंट में तो आएगी तो कैपिटल की क्रेडिट साइड पे, क्योंकि यहाँ कैपिटल क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, हमने क्रेडिट साइड पे ही लिखा है, बट नाम क्या आया, ऑपोजिट बाय कैश। ये आई होप यहाँ तक अब आपको क्लियर है। नाउ मैं आपको मेन क्या बताना चाह रही थी इस चीज़ में कि सपोज़ हमारे ए का कैपिटल इतना है, बी का इतना है, देन कुछ एडिशंस हुई होंगी, कुछ सब्ट्रैक्शंस हुई होंगी। याद रहे ये मैं फिक्स्ड वाले की बात कर रही हूँ अभी। तो अब हम क्या कुछ ज़्यादा कर रहे हैं, कुछ कम कर रहे हैं, ये तो हम अपनी मर्ज़ी से इसके अंदर चेंजेस ला सकते हैं, क्योंकि हमने अपने अकॉर्डिंग कैपिटल को क्या रखना है, फिक्स्ड रखना है। तो कभी ऐसा नहीं होगा ना कि आपके पास खुद का अमाउंट यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ बढ़ा है कैपिटल में, बट आप विड्रॉ कर रहे हैं थर्टी रुपीज़, आपके पास कम है बट आप ज़्यादा विड्रॉ नहीं कर सकते अपने कैपिटल में से। कैसे करेंगे, कोई और ट्रांजैक्शन है ही नहीं है। बैंक में होता है कि आप नेगेटिव बैलेंस में भी चले जाते हैं, that is known as overdraft. But यहाँ फिक्स्ड कैपिटल की बात है, आप खुद ही अपने अकॉर्डिंग फिक्स करना चाहते हैं कैपिटल को, तो कभी भी आप ज़्यादा विड्रॉ नहीं करेंगे, हमेशा कैपिटल का कुछ ना कुछ बैलेंस होगा। एंड यू नो कैपिटल का हमेशा क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है। देयरफॉर अगर आपको एग्जाम में एमसीक्यू के फॉर्म में क्वेश्चन आए कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का क्या बैलेंस है, एक तो मैंने आपको सिंपल बताया था कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का या तो डेबिट और क्रेडिट हो सकता है, बट और भी आगे उन्होंने अगर मेंशन किया हो in case of fixed capital method partners capital account का क्या बैलेंस है, तो हम क्या बोलेंगे, ऑलवेज क्रेडिट बैलेंस। ये आपको याद रखना है अच्छे से, अच्छे से समझें ये चीज़ें, यही मैंने आगे फर्दर थ्योरी के फॉर्म में लिखा है, तो आपके लिए कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। पहले इसको देख लें तो थ्योरी वाला जो होगा वो एक तरह से काइंड ऑफ रिवीजन हो जाएगी आपकी। Okay, then partners current account, यहाँ पे है पार्टनर्स के करंट अकाउंट में क्या करते हैं हम, चेंजेस लाते रहते हैं, मीन सारी ट्रांजेक्शन्स लिखेंगे, whether of drawings, interest, bonus, salary, commission etcetera. तो यहाँ पे डिपेंड करेगा कि कितना अमाउंट है, ड्राइंग्स का ज़्यादा है या फिर हमारा खुद का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है, जो विड्रॉ कर रहे हैं उसका ज़्यादा है। तो इसका क्या हो सकता है, डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। तो आए अगर कि फिक्स्ड कैपिटल मेथड में पार्टनर्स करंट अकाउंट का क्या बैलेंस होता है, तब हम बोलेंगे it can be either debit balance और क्रेडिट बैलेंस।
और फ्लक्चुएटिंग की बात करें, फ्लक्चुएटिंग में भी है कि सारी ट्रांजैक्शंस आएंगी, डिपेंड करेगा फिगर्स पे कि क्या है किसका अमाउंट, तो इसमें भी क्या होगा, इधर डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस। क्लियर है यहाँ तक? इन शॉर्ट आपको यहाँ पे क्या याद रखना है कैपिटल अकाउंट्स के केस में, जो मेथड्स हैं, क्या है मेथड, दो मेथड्स हैं, एक है हमारा फिक्स्ड और एक है हमारा फ्लक्चुएटिंग। ध्यान से समझे, मैं दोबारा एक बार रिवाइज करवा रही हूँ। फिक्स्ड है, ठीक है, फिक्स्ड में अब आपको पता है दो अकाउंट्स बनेंगे, एक तो बनेगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और एक हमारा बनेगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। और फ्लक्चुएटिंग के केस में सिर्फ एक बनेगा, that will be partners capital account. और आपको एमसीक्यू के लिए क्या पूछ सकते हैं एग्जाम में कि in case of fixed capital method partners capital account का क्या बैलेंस होता है, तो इसका हमेशा क्या होगा, ऑलवेज क्रेडिट बैलेंस। यही मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले क्लियर किया। Then in case of fixed capital method partners current account का क्या बैलेंस होगा, इसमें डेबिट भी हो सकता है और क्रेडिट भी हो सकता है। फिर अगर आए in case of fluctuating capital method में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का क्या बैलेंस है, तो इसमें भी क्या होगा, डेबिट और क्रेडिट। और अगर बात आएगी कैपिटल अकाउंट का क्या बैलेंस है, तब हम क्या बोलेंगे, क्रेडिट बैलेंस, क्योंकि ये डिफरेंट चीज़ है, इसमें हमने पॉजिटिव साइड को देखना है। बट अगर वन मोर आ जाए पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का क्या बैलेंस है, ठीक है, कुछ मेंशन नहीं करा है, फिक्स्ड है या फ्लक्चुएटिंग है, फिर भी आपको क्या आंसर देना है, डेबिट और क्रेडिट। तो ये पांच पॉसिबल सिनेरियोज हैं जो आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं in the form of MCQs। ये आपको याद रखने हैं हर एक के बैलेंस। इन शॉर्ट मैंने आपको यहाँ पे और क्लियर किया है। तो अब देखते हैं थ्योरी जो मैंने लिखे हैं पॉइंट्स, वो अब आपको काफ़ी इजी वे में समझ आएंगे, प्रोवाइडेड जितना अभी तक मैंने आपको पढ़ाया आपने अच्छे से सुना है। Types of capital account. Capital accounts of partners can be maintained by the following two methods. मैंने आपको बता दिया दो मेथड्स होते हैं, कौन से होते हैं, एक होता है fixed capital method and another is fluctuating capital method. Fixed capital method में क्या है, under this method two accounts are prepared. First one is partners capital account, then partners current account. इसमें एक और चीज़ आप याद रखेंगे, जो फिक्स्ड कैपिटल मेथड होता है, अगर हमने बिजनेस ने इसको फॉलो करा है, PARTNERSHIP फर्म अगर आपके अकाउंट्स को फिक्स्ड कैपिटल मेथड के अकॉर्डिंग मेंटेन कर रही है, then it needs to be mentioned in the deed. Deed कौन सी, PARTNERSHIP डीड। और आपको पता है PARTNERSHIP डीड में क्या-क्या चीज़ें आती हैं और इसका क्या मीनिंग है। तो अगर आप स्पेसिफिकली फिक्स्ड कैपिटल मेथड को फॉलो करने लगे हैं, इसमें क्या है स्पेशल केस कि आप चाहते हैं अपनी कैपिटल फिक्स रहे आपकी, तो आपको PARTNERSHIP डीड में ये स्पेशली मेंशन करना पड़ेगा। बट अगर बात की जाए फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड की, तो ये नॉर्मल है, कैपिटल अकाउंट जैसे बनता है, तो यहाँ पे आपको there is no need to mention in the PARTNERSHIP deed.
क्लियर? देन मैंने आपको बता दिया दो तरह के कैपिटल अकाउंट होते हैं फिक्स्ड के केस में। यह है फिक्स्ड कैपिटल मेथड की बात हो रही है। दो अकाउंट होते हैं, first one is partners capital account and second one is partners current account. अब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में मैंने आपको बता दिया कि वही ट्रांजैक्शंस आएंगी, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगी, अगर आपने कोई एडिशन करी है कैपिटल में या आपने अपना कुछ कैपिटल विड्रॉ कर लिया है। ओके, देखिए आपको पता है कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होगा यहाँ पे, balance brought down, then by cash और बाय बैंक। वही मैंने आपको जर्नल एंट्री के थ्रू भी जो बताया कि क्यों क्रेडिट साइड पे है या क्यों डेबिट साइड पे है, कैश भी हो सकता है या बैंक भी हो सकता है। ये एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस, तो यहाँ पे सिर्फ यही आएगा। देन यहाँ पे टू कैश और बैंक, विदड्रॉल ऑफ कैपिटल, अगर आप कुछ अमाउंट विदड्रॉ कर लेते हैं और आगे कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे। क्लियर? तो आपके एंड में आ जाएगी बैलेंसिंग फिगर। यहाँ पे आई, दैट मीन्स कि आपकी डेबिट साइड छोटी थी और क्रेडिट साइड बड़ी थी, तो यहाँ पे ये जो बैलेंस आता है ऑन द डेबिट साइड, इसे हम कहते हैं क्रेडिट बैलेंस, क्योंकि यहाँ पे आपकी credit side greater than debit side होती है। ये अब एक तरह से आपकी रिवीजन हो रही है, मैंने आपको पहले सब क्लियर कर दिया है। Then transactions related to introduction and withdrawal, सिर्फ कुछ इंट्रोड्यूस किया हो, मीन्स कोई एडिशन है या कोई विड्रॉ किया है तो वही एंट्री आएगी यहाँ पे और कोई नहीं आएगी, और ऑलवेज हैव क्रेडिट बैलेंस। तो मैंने ये सब कुछ समरी फॉर्म में आपके आगे प्रेजेंट कर दिया है। आप इसे अपने नोट्स की फॉर्म में बना लें या आप ये मेरी पीडीएफ टेलीग्राम लिंक से देख के वहाँ से भी आप समझ सकते हैं। एंड आई बिलीव जितना अपना हैंड रिटन होगा ना उतना ही आपको काफ़ी अच्छे से समझ आएगा, तो आप खुद अपने हैंड रिटन नोट्स बनाएं तो it would be much better. Then partners current account, इसमें बता दिया सारी ट्रांजैक्शंस आएंगी, ये बस विड्रॉल और एडिशन को छोड़ के। अब पार्टनर्स करंट अकाउंट का मैंने आपको बता दिया है, it can have debit balance और क्रेडिट बैलेंस, तो डिपेंड करेगा कि पिछले साल में इसका क्रेडिट बैलेंस था तो यहाँ क्रेडिट साइड आएगा या डेबिट था तो डेबिट साइड आएगा। नाउ मैंने इसको हाईलाइट भी करा है, यहाँ पे स्टार भी मार्क किया है, ईदर ऑफ द टू, या तो ये होगा या तो ये होगा। देन करंट अकाउंट में और क्या आ जाएगा, interest on capital. Interest on capital, capital को इंक्रीज करती है, therefore it is coming on the credit side. ये चीज़ मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दी है कि कौन सी चीज़ क्रेडिट साइड पे आएगी और कौन सी डेबिट साइड पे। देन सैलरीज कमीशन, इससे भी उसका कैपिटल इंक्रीज करेगी अगर वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है business. Then drawings, interest on drawings, ये सब कैपिटल को डिक्रीज करते हैं, hence they are coming on the debit side. उसके बाद profit and loss appropriation account, यहाँ पे है प्रॉफिट और यहाँ पे है profit and loss appropriation account, यहाँ पे है लॉस। अब ये भी मैं आपको बता देती हूँ, पहले हमने बनाया था ट्रेडिंग अकाउंट, उसके बाद बनता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसके बाद बनता है profit and loss appropriation account. मैंने बताया कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में या तो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकलेगा, वही फर्दर ट्रांसफर होता है हमारा profit and loss appropriation account में। मीन्स जो जो जिसकी बैलेंसिंग फिगर आ रही है वो आगे फर्दर शिफ्ट हुई जा रही है। सिमिलरली अगर आपको profit and loss appropriation account में प्रॉफिट आया, यू नो प्रॉफिट आएगा तो डेबिट साइड पे आएगा, लॉस आएगा तो क्रेडिट साइड पे आएगा। अब ये भी इनकी बैलेंसिंग फिगर निकली profit and loss appropriation account की।
और अब आपको पता है कि profit and loss appropriation account के बाद हम क्या बनाने वाले हैं, पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट में भी अगर प्रॉफिट आया तो क्रेडिट साइड पे जाएगा और लॉस आया तो डेबिट साइड पे जाएगा। वही चीज़ की है, क्रेडिट साइड पे अगर प्रॉफिट होगा तो by P N L appropriation account profit होगा, और अगर हमें लॉस आया, ये जहाँ मैंने बताया अभी आपको क्रेडिट साइड पे, तो ये डेबिट साइड पे चला जाएगा, that is profit and loss appropriation account loss, इनमें से भी either of the two. Then balancing figure पे डिपेंड करेगा, डिफरेंस यहाँ आ रहा है और आपको पता है क्लोजिंग को हम रिप्रेजेंट करते हैं बाय बैलेंस कैरिड डाउन, और अगर डेबिट साइड पे आया तो to balance carried down, that will be the balancing figure. यहाँ तक क्लियर है। Then other transactions that will bring change in the balance. Partners capital account में वो ट्रांजैक्शंस रखी जिसमें से कैपिटल में ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगी, बट यहाँ पे सारी ट्रांजैक्शंस आ जाएंगी जो चेंजेस लाएंगी हमारे कैपिटल अकाउंट के बैलेंस में। देन आई ऑलरेडी टोल्ड कि पार्टनर्स करंट अकाउंट में हैव डेबिट बैलेंस और इट में हैव क्रेडिट बैलेंस। प्लीज़ साथ ही साथ वीडियो को थम्स अप भी देते जाएं। मैंने काफ़ी ट्राई किया अपनी तरफ से तो आपको अच्छे से समझाने की, तो एक लाइक तो बनता ही है। So please like the video and share it to your friends as well, ताकि वो भी इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ पाएँ। Then fluctuating capital method. Fluctuating capital method मैंने बता दिया कि यहाँ पे सारी ट्रांजैक्शंस आ जाएंगी, whether of addition, withdrawal, interest, drawing etcetera. No need to specifically mention. जैसे कि अभी बताया यहाँ पे आपको मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, कहाँ पे, in the partnership deed. But in case of fixed capital method आपको मेंशन करना है कि हमने ये मेथड फॉलो करा है। Under this method, only one account is maintained, that is partners capital account. But जो भी हमने fixed capital method पढ़ा वहाँ पे हमने दो methods पढ़े, कौन से, partners capital account and second one partners current account. Now I am repeating the things again and again, आपके mind में अच्छे से बैठ जाए, बाकी it will depend on the amount of revision that you are doing. Now अब कई बच्चे सोचते हैं कि वीडियो जल्दी से जल्दी ख़त्म हो, वो तो मैं कर सकती हूँ जल्दी, बट आई एम ट्राइंग कि मैं आपको अच्छे से हर एक कॉन्सेप्ट डिलीवर कर पाऊँ, तो इट विल टेक टाइम, तो वीडियो इसी वजह से थोड़ा लेंथी होगा, तो you have to do it. Okay, partners capital account. अब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्या आ जाएंगी, सारी ट्रांजैक्शंस आ जाएंगी। अगर ओपनिंग बैलेंस आपका क्रेडिट है, in case of credit opening balance credit side पे आ जाएगा, और in case of debit opening balance debit side पे आ जाएगा। देन एडिशंस भी हमने यहाँ कर दी बाय कैश या बाय बैंक, बट हमने जब फिक्स्ड कैपिटल मेथड की बात की थी तो ये चीज़ कहाँ आई थी, सेपरेट अकाउंट में आई थी, उसका नाम भी पार्टनर्स कैपिटल था, बट ये जो बाकी रिमेनिंग चीज़ें थी ये गई थी पार्टनर्स करंट अकाउंट में, बट यहाँ पे एक साथ ये सब क्लब हो गया।
So that's the difference between these two methods. Then capital पे इंटरेस्ट होगा तो credit side, salaries commission credit side, वही profit and loss appropriation profit हुआ तो क्रेडिट साइड, लॉस हुआ तो डेबिट साइड। देन ड्राइंग्स हमारे कैपिटल को कम करती हैं डेबिट साइड पे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी कैपिटल को कम करती हैं, that will also come on the debit side. Then depend करेगा बैलेंसिंग फिगर यहाँ पे आती है या यहाँ पे आती है। क्रेडिट साइड पे आया तो by balance carried down, debit side पे आया तो टू बैलेंस कैरिड डाउन। उसके बाद all transactions including introduction and withdrawal, यहाँ पे सारी ट्रांजैक्शंस आ जाती हैं, चाहे हमने एडिशन की हो, विड्रॉ किया हो, सब यहीं पे ही आ जाएगी, जो हमारे फिक्स्ड में ऐसा नहीं होता था। Then it generally have credit balance, ज़्यादातर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का कह रहे हैं क्रेडिट होता है, but in exceptional cases may have debit balance. वही डिपेंड करेगा ड्राइंग ज़्यादा तो नहीं कर दी या इंटरेस्ट ज़्यादा तो नहीं चार्ज हो गया, तो उस वजह से हमारा डेबिट बैलेंस भी हो सकता है। Therefore we can say in case of fluctuating capital method partners capital account can have debit balance और क्रेडिट बैलेंस। आई होप अब आपको यहाँ तक सब क्लियर है। बाकी आप मुझे कोई भी डाउट है अगर आपको still you can ask me in the comment section. और हाँ, you can join our telegram group, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ we are doing the daily practice of MCQs जो आपको एग्जाम में आ सकते हैं। Then another concept that is interest on capital. इतना तो हमने पढ़ लिया interest on capital क्या होता है, जो हमें कैपिटल पे इंटरेस्ट रिसीव होता है। नाउ कुछ कई बार क्या होता है, बिजनेस पे डिपेंड करता है कि वो कैपिटल को किस तरह से ट्रीट करना चाहते हैं, whether as an appropriation of profits और as a charge against profits. अब ये समझने से पहले हमें मीनिंग तो पता हो कि ये क्या है, एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स या charge aganst profits. तो इसका कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं। हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बारे में तो पढ़ लिया था, अगेन एक बार याद करते हैं क्या पढ़ा था हमने। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कौन से खर्चे आते थे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, जैसे आ गई सैलरीज आ गई। अब ये सैलरी वो नहीं है जो पार्टनर्स को देंगे, ये सैलरी होगी क्योंकि पार्टनर्स के अलावा और भी तो लोग हैं ना काम करने वाले PARTNERSHIP फर्म में, वहाँ पे आ जाएंगे मैनेजर्स आ गए, आपके बाकी सब एम्प्लॉयज़ एक्सेप्ट पार्टनर्स, ठीक है। तो ये वो वाली सैलरी है ना कि पार्टनर्स की। देन और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं लाइक एडवर्टीजमेंट होती है और भी कई सारे खर्चे होते हैं, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह। तो आपको पता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या आ रहे हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। अब समझना बात को, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम बनाते हैं, उसके बाद हमारा क्या निकलता है, नेट प्रॉफिट या फिर नेट लॉस, राइट। अब जब आप ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लिख रहे होते हैं उस टाइम पे तो आपको नहीं ना पता कि या प्रॉफिट आ रहा है या लॉस आ रहा है, आपको कुछ नहीं पता, बट सिंपली आप एक्सपेंसेस यहाँ पे चार्ज करते जा रहे हैं, मीन्स खर्चे डाले जा रहे हैं आप अपने अकाउंट में, ताकि इन दी एंड हमें पता लगे प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। और यहाँ पे क्रेडिट साइड पे क्या आता है, ग्रॉस प्रॉफिट।
अगर हमें ऊपर ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट साइड पे होगा ग्रॉस प्रॉफिट तो वो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है। ग्रॉस प्रॉफिट मीन्स यही सपोज हमें ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है हंड्रेड का, ट्वेंटी की सैलरी और थर्टी का एडवर्टीजमेंट। हंड्रेड में से फिफ्टी निकालेंगे मीन्स सौ का प्रॉफिट था, बाकी खर्चे निकाले पचास के, तो नेट अमाउंट हमारा पचास का निकला नेट प्रॉफिट, जो यहाँ पे हम बैलेंसिंग फिगर लिख देंगे फिफ्टी रुपीज़। ओके, तो ये सब खर्चे हैं हम कब कर रहे हैं, मीन्स कब चार्ज कर रहे हैं, बिफोर कैलकुलेटिंग दी प्रॉफिट। हमें हमें नहीं पता कि हमें प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, बट स्टिल हम एक्सपेंसेस को यहाँ पे डाल रहे हैं। यही सब एक्सपेंसेस क्या होते हैं, they are charge against profits. तो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स क्या हैं या चार्जेस, यही वो सब आइटम्स हैं जो हम पी एंड एल अकाउंट में दिखाते हैं प्रॉफिट कैलकुलेट करने से पहले। और ये सब जो आइटम्स हैं ये चार्ज कर रहे हैं हम प्रॉफिट निकालने से पहले, किस पे, एक तरह से इस चीज़ पे चार्ज हो रहे हैं जो इनकम हमें आई है through trading account, that is gross profit. तो सिंपल आपको क्या याद रखना है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स के लिए कि ये जो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होते हैं, पहली बात तो है कि ये कहाँ पे आते हैं, on the debit side of P and L account. As you have noticed हम डेबिट साइड पे लिखते हैं सारे एक्सपेंसेस, तो यही है चार्जेस अगेंस्ट प्रॉफिट कि ये प्रॉफिट के अगेंस्ट चार्ज लगा रहे हैं, हमें नहीं पता प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, स्टिल हम अपने चार्जेस को डेबिट कर रहे हैं। ओके, पहली बात ये आएगी इसके रिलेटेड। देन सेकेंड वन, ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स कब निकलते हैं, बिफोर कैलकुलेटिंग प्रॉफिट, प्रॉफिट निकालने से पहले। ओके, और ये चार्जेस जो होते हैं they are made even if there is loss. जैसे कि हमें पता है हम यहाँ पे खर्चे लिख देते हैं, चाहे बाद में हमें नेट लॉस ही क्यों ना आ जाए, बट पहले हमने सारे खर्चे डाल दिए। Okay, then last thing about this is कि जो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स होते हैं इसको हम कब बनाते हैं, बिफोर एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स। इसको थोड़ा होल्ड पे रखें, मैं अभी आपको क्लियर करती हूँ जब आपको एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स समझाऊंगी। तो profit and loss appropriation account, ये मैंने आपको कल काफ़ी अच्छे से समझाया था। Profit and loss appropriation account आपको मैंने बताया था, it is an extension of P and L account, क्योंकि ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद बन रहा है और इसके ही हम प्रॉफिट को आगे फर्दर कैरी फॉरवर्ड करते हैं। यहाँ पे अगर हमें प्रॉफिट आता है तो वो कहाँ जाएगा, इसकी क्रेडिट साइड पे बाय नेट प्रॉफिट, या बोल सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो यहाँ पे प्रॉफिट आता है। अब ये क्या है, मैंने आपको बताया था यही प्रॉफिट है जो हम फर्दर क्या कर रहे हैं, पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं in the form of salary, commission, interest, ये सब। ओके, तो क्या है profit and loss appropriation account, यहाँ पे उन्होंने बताया था इसका मतलब भी क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन। हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो पी एंड एल अकाउंट से प्रॉफिट निकल आ रहा है उसको हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, उनकी एलोकेशन करते हैं। तो, तो क्या है appropriation of profits, it is distribution of profits जो हम कहाँ पे करते हैं, in the profit and loss appropriation account में। तो यहाँ पे जो पी एंड एल अकाउंट में डेबिट साइड पे आ रहे थे they are charge against profits, therefore जो profit and loss appropriation account में ये डेबिट साइड पे आते हैं they are termed as appropriation of profits. यही प्रॉफिट है जो हम आगे फर्दर क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो यहाँ से भी क्या-क्या चीज़ें डिराइव होंगी एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स के मीनिंग के लिए। सबसे पहला तो है कि एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स जो होते हैं ये सारी आइटम्स कहाँ पे डेबिट होती हैं, to profit and loss appropriation account. But in case of charge against profits they are debited to the profit and loss account. Then second one, यहाँ पे जो हमारा profit and loss appropriation account में ये जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रही हैं सैलरी कमीशन की, ये तो हम तभी देंगे ना अगर बिजनेस में प्रॉफिट होगा। बिजनेस ने कुछ अर्न ही नहीं करा है तो हम पार्टनर्स को पैसा कहाँ से ला के दें। Therefore it is made only in case of profit. अगर हमें प्रॉफिट होगा तो ही हम एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स करेंगे, otherwise no. Then third one, it is done after charge against profits. Like you have notice, charge against profits पहले ही पी एंड एल अकाउंट में हो जाते हैं, but appropriation of profits P and L account के बनने के बाद होते हैं। पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा कि ये जो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स हैं ये बिफोर होते हैं, अगर ये आफ्टर हो रहे हैं दैट मीन्स ये बिफोर एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स होंगे। नो आई थिंक यहाँ तक तो अब आपको अच्छे से सब क्लियर हो गया होगा। वन मोर थिंग, जब आपको प्रॉफिट होगा, ये मैं सिर्फ बात कर रही हूँ अभी एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स की, ठीक है। एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स में मैंने आपको बता दिया कि तभी हमें पेमेंट करनी है या डिस्ट्रीब्यूशन करनी है जब हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। और अब हम इसको लेके चलेंगे from the point of view of interest on capital. पहले तो हमने मीनिंग समझ लिया, charge against profits and appropriation of profits. अब interest on capital को कैसे उसमें लाएँगे वो देखिए। अगर हुआ हमारा interest on capital as charge against profits, charge against profits में अब आपको पता है कि हमें पेमेंट करनी ही करनी होती है, मींस वो खर्चे हमने दिखाने ही दिखाने हैं चाहे हमें लॉस ही क्यों ना हो। तो यहाँ पे जितना भी हमें इंटरेस्ट मिलना होगा कैपिटल में, यहाँ पे हमें क्या होगा, फुल्ली अलाउड, हमें पूरा मिल जाएगा। और उस टाइम पे हमारा जो interest on capital होगा that will be shown on the debit side of P and L account. अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि पी एंड एल अकाउंट के डेबिट साइड पे आते हैं सारे चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स वाले खर्चे। देन अगर बात करें interest on capital as appropriation of profits, अब मैंने आपको एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स का मीनिंग बता दिया, उसमें आपको पता है कि हमने डिस्ट्रीब्यूशन तभी करनी है अगर प्रॉफिट होगा। तो प्रॉफिट होने या ना होने के लिए पॉसिबल देखा जाए तो तीन सिनेरियोज बन सकते हैं। एक तो हमें पता है या तो सिंपल लॉस ही होगा, या हो गए हमारे पास सफिशिएंट प्रॉफिट्स, मतलब बहुत प्रॉफिट है, कोई टेंशन ही नहीं है, कम ज़्यादा हमें सोचना नहीं पड़ रहा है पेमेंट करते टाइम। या तो हमें होंगे इनसफिशिएंट प्रॉफिट्स। अब इसे हम एग्जांपल से समझते हैं। सपोज टू पार्टनर्स हैं, partner A and partner T. Partner A ने कैपिटल इन्वेस्ट करा है रुपीज़ वन लाख का और पार्टनर टी ने भी करा है वन लाख का, and they are allowed interest at the rate of ten percent. ये है interest on capital, interest on capital, और इसका है interest at the rate twenty percent. तो ये डिपेंड करेगा as per the partnership deed कि कितना अमाउंट मेंशन करा है। अगर partnership डीड साइलेंट है रिगार्डिंग interest on capital तो बात ही खत्म है, हमने पेमेंट करनी नहीं है। ये मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में ही बता दिया था, if partnership deed is silent then no interest on capital will be paid to the partners. Silent है तो बात ही खत्म। बट अगर interest on capital है डीड में but as a charge against profits है, तो हमें पता है charge aganst profit में हमें पेमेंट हर एक चीज़ की करनी है, चाहे वो हमें प्रॉफिट आ रहा हो या लॉस आ रहा हो, तो इसमें हमें interest on capital fully allowed हो जाता है। बट एप्रोप्रिएशन के केस में है, अगर प्रॉफिट होगा तो ही हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। और तीन सिनेरियोज बना दिए मैंने, क्या-क्या हो सकती हैं पॉसिबिलिटीज़। तो अगर हम अमाउंट कैलकुलेट करें interest on capital का, तो वन लाख पे टेन परसेंट आ जाएगा रुपीज़ टेन थाउजेंड और वन लाख पे ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। तो हमें पता है कि ए के लिए इतना इंटरेस्ट बनना चाहिए टेन थाउजेंड, मीन्स उसको इतना पे करना चाहिए, और टी को ट्वेंटी थाउजेंड। अगर हमें लॉस है, मीन्स हमने कुछ प्रॉफिट अर्न ही नहीं करा, तो इन that case ना ही ए को मिलेगा टेन थाउजेंड, ना ही टी को मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड। ये हो गया लॉस वाला। Then sufficient profits means बहुत प्रॉफिट है। सपोज हमारा प्रॉफिट आया फिफ्टी थाउजेंड और हमने देखा यहाँ पे टोटल हमारा कैपिटल पे इंटरेस्ट कितना देना बनता है, only thirty thousand. We know कि ट्वेंटी थाउजेंड स्टिल हमारा बैलेंस रह जाएगा फिफ्टी थाउजेंड में से after payment of interest on capital. तो फिफ्टी थाउजेंड है हमारा सफिशिएंट प्रॉफिट, तो जितना जिसका बनता है हम दे देंगे, मीन्स टेन थाउजेंड भी इसको फुली अलाउड हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड भी। तो लॉस के केस में नॉट अलाउड क्योंकि प्रॉफिट नहीं है, और सफिशिएंट के केस में है फुली अलाउड। नाउ अब लास्ट इनसफिशिएंट प्रॉफिट्स। इनसफिशिएंट हो गया, सपोज हमारा प्रॉफिट ही ट्वेंटी थाउजेंड हुआ है, अब हमारे पास प्रॉफिट ही ट्वेंटी थाउजेंड है, बट यहाँ पे हमें इंटरेस्ट कितना देना है थर्टी थाउजेंड, that means उल्टा हमें टेन थाउजेंड की डेफिशिएंसी है। तो, तो वी कैन से ये ट्वेंटी थाउजेंड क्या है हमारे लिए इनसफिशिएंट प्रॉफिट है। ये इतना सफिशिएंट नहीं है कि ये हमारी नीड को मीट कर पाए कि जिससे हम interest on capital दे पाएँ। ओके, तो होता क्या है जब इनसफिशिएंट प्रॉफिट है उसको हम कैसे बांट देते हैं पार्टनर्स में, between the ratio of their interest on capital. अगर इसकी रेशियो निकालें ten thousand is to twenty thousand तो रेशियो बन जाती है वन इज टू टू। तो अब आपको पता है ए को कितना मिलेगा profit, twenty thousand into one by three, और यहाँ पे हो जाएगा twenty thousand into two by three. ये थोड़े राउंड फिगर्स में आ जाएंगी। ये अप्रॉक्सीमेटली आ जाएगा six thousand six hundred sixty seven, और ये जो बैलेंस बच गया पीछे ट्वेंटी थाउजेंड में से सिक्स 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 सेवन That is rupees thirteen thousand three hundred thirty three. तो ये हो जाएगा हमारा interest on capital जो हम टी पार्टनर को पे करेंगे। तो इसको एक्चुअल में हमने कितना पे करना था, ten thousand, this is ten thousand, but यहाँ पे हमने कितनी पेमेंट करी, ओनली thirteen thousand three hundred thirty three. तो इन शॉर्ट आपको यहाँ पे क्या क्या याद रखना है मेन, अगर interest on capital के लिए आपकी डीड साइलेंट है देन नॉट अलाउड, पार्टनर्स को इंटरेस्ट देना ही नहीं है। बट अगर उसको ट्रीट कर रहे हैं as a charge against profits, तब हमने कैपिटल फुल दे देना है, फुल्ली अलाउड, और वो हमें पता है कि वो पी एंड एल के डेबिट साइड पे आएगा। और अगर उसको ट्रीट कर रहे हैं हम as an appropriation of profits, तो वो कहाँ पे जाएगा, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट में। ये मैंने आपको समझाया। फिर डेबिट साइड पे आती हैं एप्रोप्रिएशंस, और इसके केसेस बन जाते हैं, अगर लॉस हुआ तो कैपिटल देना ही नहीं, नॉट अलाउड। अगर सफिशिएंट प्रॉफिट्स हैं, मीन्स आराम से खुले पैसे हम बांट सकते हैं उनको जितना उनका बनता है, देन फुली अलाउड। और अगर इनसफिशिएंट प्रॉफिट्स हैं तो कैसे देते हैं, in ratio of their interest on capital. यहाँ तक क्लियर है? तो अब थ्योरी देखेंगे, देखना अब आपको कितना इजी से समझ आ जाएगा। interest on capital पहला है not allowed when partnership deed is silent. ये बात तो हो गई, अगर साइलेंट ही है partnership डीड, उसमें कुछ मेंशन ही नहीं करा है रिगार्डिंग interest on capital, तो interest on capital मिलेगा ही नहीं, that is not allowed. Then it can be treated as either, हम interest on capital को किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं, या तो as an appropriation of profits और as a charge against profits. अगर हम interest on capital को as an appropriation of profits treat करेंगे तो लॉसेस के केस में नॉट अलाउड, अगर सफिशिएंट प्रॉफिट्स हुए तो अलाउड इन फुल, और अगर हमें हुए इनसफिशिएंट प्रॉफिट तो अलाउ तो होगा but only to the extent of the profits in the profits जितना हुआ, मतलब हमारे एग्जाम्पल में कितना था, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड प्रॉफिट हुआ था, बट हमारा टोटल इंटरेस्ट बनता था थर्टी थाउजेंड, तो बस बीस हज़ार तक ही पेमेंट होगी, एक्सटेंट ऑफ प्रॉफिट बस उसी लिमिट तक, in the ratio of interest on capital of each partner. अब क्लियर है आपको अच्छे से। Then interest on capital as a charge against profits, अगर चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो it will always be allowed in full irrespective of the profits और लॉसेस। कितना भी अमाउंट का प्रॉफिट हो या लॉस हो, बट हम interest on capital fully allow करेंगे। तो ये था concept regarding interest on capital. Then एक बार डिफरेंस भी देख लेते हैं, इतना हमने मीनिंग पढ़ लिया तो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट और एप्रोप्रिएशन का। सबसे पहला तो है it represents deduction from the income to ascertain the net profit या नेट लॉस। इसमें क्या है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट में नेट प्रॉफिट या नेट लॉस के लिए जो भी डिडक्शंस बताते हैं like P and L account में मैंने आपको बताया यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आ जाते हैं सारे, और यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट में से ये सारी डिडक्शंस हो रही है ना इनडायरेक्टली, तो ये है हमारी डिडक्शंस फ्रॉम इनकम। ये सारी डिडक्शंस हैं, सारे indirect expenses from the income, जो क्या है ग्रॉस प्रॉफिट, और इससे क्या निकल जाता है हमारा in the end net profit या नेट लॉस। तो इस पहली लाइन का यही मतलब है। Then second one, it is done after the appropriation of profits, क्योंकि हम charge aganst profit सब कर रहे हैं in the P and L account, और पी एंड एल अकाउंट के बाद बनता है हमारा profit and loss appropriation account. तो profit and loss appropriation account में हम करते हैं एप्रोप्रिएशन, देयरफॉर हम कह सकते हैं कि जो charge aganst profits है वो कब होते हैं, before the appropriation of profits. Then सारी आइटम्स जो होती हैं मतलब charge aganst profits वाली, they are debited to profit and loss account. ये मैंने आपको पहले क्लियर किया है सब, तो एक तरह से रिवीजन करें आप अब। Then it is made even if there is loss, चाहे लॉस ही क्यों ना हो, हमने ये चार्जेस करने ही करने हैं। देन इसके एग्जाम्पल हो गए like salary pay to manager, interest on loan. अब आपको पता है इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन, ये मैंने आपको अभी जो PARTNERSHIP में प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के ऊपर लेक्चर दिया था उसमें मैंने आपको क्लियर किया था कि इंटरेस्ट ऑन लोन हमारा कहाँ पे आएगा, on the debit side of P and L account. तो यहाँ पे सिंपल एग्जाम्पल्स बता दिए हैं जो पी एंड एल अकाउंट की डेबिट साइड पे आती हैं and they are termed as charge against profits. Then appropriation की बात करें तो ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन है नेट प्रॉफिट्स की। वही जो नेट प्रॉफिट हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से निकलता है वहीं से हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, like salary wages, like salary हो गई, कमीशन हो गई पार्टनर्स की। Then it is done after creating all charges against profits. पहले charge aganst profit होगा इन पी एंड एल अकाउंट, उसके बाद ही प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में क्या होगा, appropriation of profits. Then it is debited to profit and loss appropriation account and it is made only when there is a profit. या मैं आपको बता दिया कि जब प्रॉफिट होगा तभी हम एप्रोप्रिएशन करेंगे, otherwise no. Then salary paid to partners, interest on capital is appropriation of profit. ये कुछ एग्जाम्पल बता दी, नहीं तो और भी एग्जाम्पल्स होती हैं, लाइक कमीशन हो गया, पार्टनर्स के बोनस हो गया, देन रिजर्व्स हो गए। जो भी हमारे debit side of P and L appropriation account आते हैं they are termed as appropriation of profits. So these were the major differences between charge against profits and appropriation of profits. आज यहीं तक रखते हैं अपना लेक्चर, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, ये हमने पढ़ा regarding interest on capital. Now एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है रिगार्डिंग इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, वो हम अब अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि किस तरह से हम ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करते हैं। ओके, तो लेट्स वाइंड अप। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया then please like the video and, and share it to your friends as well. And if anybody is new to the channel then please subscribe and don't forget to hit the bell icon for regular updates. So stay tuned for my next video. Thank you.